Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं दीपा और स्वागत है Deepa Ke Vyanjan चैनल में। आज मैं बनाने वाली हूं मटर मसालेदार पुलाव। तो चलिए देखते हैं बनाने की विधि।
मैं इस पुलाव को कुकर में बनाऊंगी। मैंने कुकर में करीब दो टेबलस्पून घी डाला है। इसमें डाल दूंगी एक तेज़पत्ता और एक छोटी चम्मच जीरा। कुछ गरम मसाले भी डालेंगे इसमें, जैसे हरी मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी, Javitri. मसालों को घी में डालकर अच्छी तरह से फ्राई कर ले। जैसे मसाले हल्के गुलाबी दिखने लगे, अब हम इसमें डाल देंगे कुछ मसालों का पाउडर। जैसे मैंने लिया है डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच Haldi Powder. अब इसमें डाल देंगे हरा मटर। मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, आप कोई भी मटर यूज़ कर सकते हैं। इसे मसालों के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर रहे हैं। अब इसमें डाल दें थोड़ा सा पानी ताकि मसाले जले नहीं और मटर को अच्छी तरह से हम मसालों के साथ फ्राई कर सकें। इसे चलाते हुए लो फ्लेम पर फ्राई करें। मटर मसालों के साथ अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। वापस से इसे चलाते हुए एक मिनट के लिए फ्राई कर ले। एक कप चावल को मैंने पहले से धोकर रखा था, करीब दस मिनट पहले मैंने चावल को धोया था। इसे मसालों के साथ फ्राई कर ले। चावल को फ्राई करते समय गैस का फ्लेम लो रखें और इसे हल्के हाथों से चलाते हुए फ्राई करें। चावल को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, वरना चावल टूटने लगेंगे। चावल फ्राई हो चुका है। मैंने करीब एक से डेढ़ मिनट लो फ्लेम पर चावल को फ्राई किया है। अब हम इसमें मिक्स करेंगे पानी। एक कप चावल में आप करीब दो कप पानी डालें। मैंने गर्म पानी लिया है। गर्म पानी डालने से चावल तुरंत कुक हो जाएंगे और ये काफ़ी खिले खिले बनेंगे। सभी चावल को अच्छी तरह से मिक्स कर दे पानी के साथ। अब इसका ढक्कन लगाकर हम इसे एक सीटी आने तक कुक करेंगे, जब तक हम इसके लिए रायता बना लेते हैं। रायता बनाने के लिए मैंने लिया है खीरा, प्याज, हरी मिर्च और टमाटर, जिसे बारीक बारीक काट लिया है। आप इसे एक प्याले में डाल लें।
अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून फ्रेश दही। आप खट्टी दही का यूज़ ना करें। इसमें डाल दें आधी छोटी चम्मच रेगुलर नमक, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच रोस्टेड Jeera पाउडर, आधी छोटी चम्मच से भी कम काली मिर्च पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे मिंट। आपके पास फ्रेश मिंट है तो आप काट के डाल सकते हैं। मैंने इस तरह से ड्राई मिंट यूज़ किया है। इसे आप क्रश करके डाल दें, मिला दें सबको अच्छी तरह से। इसमें हम पानी नहीं मिक्स करेंगे, थोड़ी देर मिक्स करके रखेंगे तब इससे पानी रिलीज़ होने लगेगा। ये हमारा रायता तैयार हो चुका है। चावल भी तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। मैं इसे दिखाती हूँ। चावल काफ़ी खिले खिले बने हैं। अब हम इसे सर्व करते हैं। हमारा मटर मसालेदार पुलाव बनके तैयार है। कम टाइम में यदि आपको कुछ अच्छा बना के खाने का मन करे तो आप ये मटर मसालेदार पुलाव ज़रूर बनाएं। मैंने इसे सर्व किया है रायता और पापड़ के साथ। ये काफ़ी इजी टू कुक है। यदि आप लोग को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।